कि आम तोर पे आम जो नागरिक था ही सोचता था कि अब नेता आ रहे हैं तो पता नहीं दस बज़े का आया तो बारा एक बज़े आएगा आपके जो छे बज़े चलने से ये तै हो गया कि काइम पे उठेंगे और छे बज़े सेड़ टाइम पे पोशेगे राजीव जी के साथ भी काम किया है आपके साथ भी राजीव जी तो दो बज़े से पहले नी सोने देते थे आप पांच बज़े के बाद नी सोने देते पहले पुर्फागत हमारा हम क्या करें। दू दिन पहले में निकला तुम चाई पी ने रुका। और जब पैसे देने कहा तो उसने पूछा के तुम राहू गांधी के साथ चल रहे हो। मैंने कहा। तेरे पैसे नहीं चाहिए। तो छोड़ा बहुत महनत कर रहा है। छोड़ा मजबूती से चल रहा है, हमें सुन रहा है। तेरे पैसे नहीं चाहिए। मोदी को बेनकाब करने का काम किया है हर मुद्य को ले करके। चाहे वो आर्थिक उनके नीती हैं, चाहे जो सामाजी को धार्विक बेद्भाव जो चल रहा है। उन चीजों पर जो आपने बहतर नंग शे अटेक किया। और वो बहुत बहतर लगा आपका जो आपने जेब कत्रा वाला जो यह कह देना था कि जेब कत्रा कभी अखेला काम नहीं करता है। मतलब वो दो तीन आते हैं, एक साथ काम करते हैं। सबसे बड़ी आबाद यह होई कि जो व्यपारी वरक्था जिसमें पहले बीजे बीजबी चक्छा थी। राहूल गांधी जी की सियात्रा से उनके दिमाग में भी यह बात आई कि यह व्यक्ति आया जो हमारी बात करता है। डिसने महेंगई की बात की है। ज़िसने बैरोजगारी की बात की है। और जो व्यपार है वो भी आजकल चलने एंगारा। इससे मैं कटिंग गरता हूँ। उसका कोई राजनीती रूप से उसका कोई तलब बालबाल। तरनाओं के कटिंग या अपने बाल के कटिंग एक तो हम जिसको जाके कह रहे हैं आओ वही कि एक तो यह बात होगी एक अपने आप जो ढूनने की बात कर रहा है उस फरक को मैं बताना चाहिए जिस दिन से हमारी यात्रा चली डूरिंग दसेशन आलसो जैसे हम लोग एंटर किये तो भेसब पांचे मैले इस फरिदावाद गुड़गाओं साइट सोना वले सब लुग बैठे हुए थे पांचे उचे वो बीजेपी वाले थे तो जैसे ही देखके और भारत उन बेसे मिस परिदावाद वाले मेले बहन जी हमें तो यह पता है हमारा घर परिवार महला एक भी वेक्ति बीजेपी का नी बचा जो राहुल जी की आत्रा देखने नी पहुंचा हो जब पहला दिन था तो सब का था कि यात्रा अर्याना में 8-9 दिन चलेगी कब खतम होगी अब ऐसा हो अब बहनों को निकाले में थोड़ा प्रोब्लम हो रही थी तो मैंने उनको का मैंने बहाँ आप प्रेशान हो रहे हो अमार लिए वेवस्ता में तो दिल से आप लोगो का शुकरिया करे परेशान तो सरकार से हैं ऐसे ऐसे रसे तो पूरे साल पकड़ ले रहूल जी के अब आपकी टी-शेट के उपर सवाल हर गाह ने पूचे लटोर साब लाओ जी आंगे पूछ के बताईयो भाई वो क्या खावे है खाने की बात रहती है ना सर आपकी तो कई एक दोस्ते है करता यार यह देख तो सही सुवेरे खावे क्या है सुबह सुबही ने थड़किय उपार रखाने लगती क कॉछिछ करता हूँ जरा आप जो गिलास में आप दूथ पीते हो ना सिर्क्या है कोफी है क्या है मैं कहीं कुछ पीते तो हैं पटा निए शेक साया पता निक हैं क्या था ओर ज्यादह बूद पीता उसमें बहुत थोड़ी से कौफी डाता है अपन आपने कोशिश की उसको बुलाने की, वो भीड में कई बार रह जाते हैं, आज मुझे मिल गया हूँ, तो मैंने का सौरी आपको राहूल जी चाह रहे थे, लेकिन बात नी बन पाई, आप साथ साच चले, यह तो कोई बात नी, उन्होंने मुझे पहचान दिया और मेरे से उन नहीं, वो डिविजन के आधार पर वो वोट बटोरते हैं, उससे प्रोग्रेस को वो सप्लिमेंट कर लेते हैं, उन्हें लाइट वे, एक बुड़े आदमी यह कह रहे थे, बोले यार यह जाड़ा तो चड़ना चाहिए था राहूल गांदी को, सर्दी को हम जाड़ा कहते यह चड़ा हुआ है बीजेपी वाड़ां को, यह चक्कर नहीं समझ में है, ना तो जाड़े से डरता, ना यह ठाड़े से डरता, इसलिए हम इसके साथ हैं, यह यातरा जो है वो तबदील हो चकी है, जन आंदोलन में, कोई शक्पी बात की है, मगर एक बात मैं चाहता हूँ कि अब यातरा में सब एक साथ चले, आपको एक साथ काम करना है, एक दूसरे के साथ मिल के काम करना है, एक दूसरे की रिस्पेक्ट करनी है, महबबत की यहाँ पर हर्याना में कॉंग्रिस पार्टी के अंदर दुकान कोल दें झाल झाल